हाई एवरिवान में किमी राठोर आज की बेश रेसिपी में आपका स्वागत है आज की रेसिपी में हम आपके ले के आए हैं कच्ची केरी से बना हुआ खटा मिठा और चटपटा स्वाधिश्ट मुरब्ब्बे की रेसिपी कच्ची केरी का मुरब्बा बहुत कम सामान में आसान तरीके से कैसे बनाएं इसकी रेशिपी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे कच्ची केरी का मुरब्बा बनाने के लिए हमने देड़ किलोग्राम ताजी कच्ची केरी ली है कच्ची केरी को हमने दो से तिन बार साप पानी से अच्छे से वाश करके सूती कपड़े से अच्छे से पोच लिया है इसमें थोड़ा भी पानी नहीं लगा है सबसे पहले हम सारी कच्ची केरी की उपरी परत को छिल कर इसे ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे इस तरह से ब्लेक वाला हिस्सा हटा देंगे इस तरह से हमने कच्ची केरी की उपरी परत को छिल लिया है इसी तरह से हम सारी कच्ची केरी की उपरी परत को छिल लेंगे इस तरह से हमने सारे कच्चे आम को छिल लिया है अब हम सारे कच्चे आम को इस तरह से ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे हमने सारी कच्ची केरी को ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है अब हम ग्रेट की वही कच्ची केरी को बावल में टास्पर कर लेंगे हमने कच्ची केरी का मुरब्बा बनाने के लिए 1.5 kg के लगभग कच्ची केरी ली थी कच्ची केरी के छिलके निकालने के बाद और गुटलिया निकालने के बाद एक किलोग्राम के लगभग कच्ची केरी रह गई है कच्ची केरी का मुरब्बा बनाने के लिए और हमने एट किया है एक किलोग्राम चीनी कच्ची केरी का मुरब्बा बनाने के लिए जितनी मात्रा में हमने कच्ची केरी लिए उतनी मातरा में हमने चीनी भी लिए कक्ची केरी का मुरब्बा बनाने के लिए चीनी आप लोग अपने हिसाब से ठोड़ी बहुत कम ज्यादा यह कर सकते हूं कच्छी केरी का मुरब्बा बनाने के लिए और किया है छुप सही हिए अब हम ग्रेट कीवी कच्ची केरी को कड़ाई में डाल देंगे कच्ची केरी और चीनी को अच्छे से मिला देंगे हमने कच्ची केरी और चीनी को अच्छे से मिला दिया है अब हम चलते हैं नेक्ट प्रोसेस के और अब हम कडाई को गेस पर रखेंगे गेस की आज तेज रखेंगे और चीनी गुलने तक इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे हमें तेज आज पर कच्ची केरी को पकाते हुए दो से तीन मट हो गए हैं चीनी पुरी तरह से गुल गई है अब हम गेस की आज मिडियम कर देंगे और केरी को तब तक पकाएंगे जब तक चासनी थोड़ी गाड़ी नहीं हो जाती और हर थोड़ी देर पर चलाते रहेंगे हमें मिडियम आज पर कच्ची केरी को पकाते हुए आट से दस मिट हो गए है चासनी थोड़ी गाड़ी हो गई है और केरी भी थोड़ी पक गई है अब हम इसमें बाकी मसाले डाल देंगे गेज की आज बिल्कुल धिमी कर देंगे और इसमें एक चोथाई चम्मच कास्मिरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे कास्मिरी लाल मिर्च पाउडर तीकी नहीं होती है इससे मुरब्ब्बे का कलर अच्छा आएगा एक चोथाई चम्मच जीरा पाउडर एक चुथाई चम्मच काला नमक इन सब को अच्छे से मिला देंगे हमने सारे मसाले को अच्छे से मिला दिया है अब हम इसमें पिसीवी इलाइचे डाल देंगे इलाइची पावडर को भी अच्छे से मिला देंगे मुरब्बे में इलाइची पाउडर एट करने से मुरब्बे की खुश्बू और इसका टेस्ट दोनों बहुत अच्छे आएंगे हमने इलाइची पाउडर को भी केरी में अच्छे से मिला दिया है गेज की आँज धीमी रखेंगे और चास्टनी को 5-6 मिनट तक और चलाते हुए पका लेंगे हमें इलाइची पाउडर और मसाले एट करने के बाद इसको पकाते हुए 5-6 मिनट हो गए है चास्टनी गाड़ी हो गई है और मसाला भी अच्छे से सिख गया है हमें मुरब्ब्बे को इतना ही गाड़ा रहने देना है जब यह ठंडा होगा तो और थोड़ा गाड़ा हो जाएगा मुरब्बा बन गया है अब हम गेज को बन कर देंगे गेज बन करने के बाद हम मुरब्बे को 2-3 मिन तक और लगातार चलाते हुए पकाएगे कड़ाई गरम है यदि हम इसे ऐसा ही छोड़ देंगे तो मुरब्बा जल जाएगा और मुरब्बे का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा हमने कच्ची केरी के मुरब्बे में पानी बिल्कुल भी नहीं एट किया है बिना पानी के ही मुरब्बा बनाया है हमें गेज बन करने के बाद मुरब्बे को चलाते हुए 2-3 मिट हो गए है मुरब्बा थोड़ा ठंडा हो गया है अब हम इसे पूरी तरह से ठंडा होने के लिए कडाई में इसे ही छोड़ देंगे हमने गेज बन करने के बाद मुरब्बा को आदे गंटे के लिए ठंडा होने के लिए कड़ाई में छोड़ दिया था मुरब्बा पुरी तरह से ठंडा हो गया है अब हम इसे बाउल में ट्रास्पर कर लेंगे मुरब्बा रखने के लिए हमने इस तरह का ढक्कन वाला काज का बाउल लिया है आप लोग जब भी अपने घर पर मुरब्बा बनाए मुरब्बा रखने के लिए इस तरह का काज का या प्लास्टिक का कंटेनर लेना है यदि हम तामबा पीतल या एलुमिनियम के कंटेनर में रखेंगे तो मुरब्बा खराब हो जाएगा और मुरब्बे का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा इस तरह से मुरब्बा बहुत कम सामान में जटपट से बन जाता है और ये खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगता है इस तरह से कच्छी केरी का खटा मिठा और चटपटा स्वादिष्ट मुरब्बा बन कर तयार है इस तरह से हम कच्छी केरी का मुरब्बा बना कर कंटेनर में भरकर फ्रीज में इस्टोर करके रख सकते हैं और इसका यूज़ खाने में साल भर तक कर सकते हैं, यह खराब नहीं होगा. तो फ्रेंड्स, कैसे लगी आप लोगों को हमारी कच्ची केरी का मुरब्बा बनाने की रेसिपी, हमें कमेंड समझ जरूर बताईएगा, और यदि आप लोगों को हमारी रेसिपी पसंद आएगा, तो आप हमारे चेनल को लाइक, शेर और सबस्काइब जरूर कीजेगा, और आप भी अपने घर पर एक बार जरूर ट्राई कीजेगा, और हमारे तरीके से कच्ची केरी का मुरब्बा बना कर टेस्ट करिएगा, यह आप लोगों कोई बहुत पसंद आएगा, कल फिर मिलेंगे, एक नए रेसिपी में धन्यवाद,